हेलो एवरीवन, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि Cat के ear mites कैसे क्लीन किए जाए। इस टॉपिक पर मुझे बहुत सारे कमेंट्स थे तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर देते हैं। मेरे पास एक Cat आई थी। एक्चुअल में मेरे फ्रेंड ने ये रैंडमली वीडियो शूट की है, उसके कानों में बहुत ज़्यादा गंदगी थी। तो ear mites अगर बहुत ज़्यादा हो जाए तो Cat को फीवर आता है, वो खाना पीना कम कर देती है, कान को एक तरफ झुका लेती है, यहाँ वहाँ छलांग लगाना शुरू कर देती है, बहुत सारी प्रॉब्लम होती है। और एक्चुअल में वो Cat को बहुत प्रॉब्लम होती है ear mites होने की वजह से, इसीलिए वो इस तरीके से ट्रीट करती है। सो, हमें बार बार हफ्ते में एटलीस्ट एक बार तो भी Cat के ईयर्स को क्लीन करना चाहिए। तो यहाँ पर मैं दो ड्रॉप्स आप लोगों को बताऊंगी, तो वो आप लेकर रख लो, वो आपको काफ़ी लॉन्ग टाइम तक चलेगा अगर आपके पास कैट्स है तो। तो यहाँ पर आपने ये देखिए, मैं आपको क्लियरली, ये मेरे Cat के कानों की मैं यहाँ पर वीडियो निकाल रही हूँ, लेकिन इस पर जब इसके मैं कान क्लीन करूँगी तो मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी वो भी वीडियो। लेकिन अभी एक रैंडमली हमने छोटी सी वीडियो शूट की है तो वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। पहले मैं आप लोगों को बता दूँ कि आपको किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर आपको इपोओटिक एक ईयर क्लींजर आता है, इससे पहले भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है, तो वो आपको एनिमल स्टोर पर मिल जाएगा, पेट शॉप होती है वहाँ पर, या फिर ऑनलाइन वो इजीली अवेलेबल है तो आप वो ले सकते हैं। पोमिसॉल ईयर ड्रॉप भी एक लेना है आपको, स्क्रीन पर मैं सारे लगा दूंगी और परचेस लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। कॉटन ईयरबड्स, टिश्यू वगैरह लेकर आपने बैठना है। अगर आप चाहते हैं तो हैंड ग्लोव्स वगैरह भी आप पहन सकते हैं। सबसे पहले आपने इपोओटिक ईयर क्लींजर के फोर ड्रॉप्स आपको Cat के ईयर में डालना है। अगर आपके Cat को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, लाइक जो मैं ये साइड में स्क्रीन पर आपको वीडियो दिखा रही हूँ ना, अगर आपके Cat में इतने ईयर में इतने ज़्यादा माइट्स है और बहुत डीपली प्रॉब्लम है तो ही आप फोर ड्रॉप डालो। अदरवाइज़ अगर आप daily week to week clean कर रहे हैं तो टू ड्रॉप्स भी इनफ होते हैं। फोर ड्रॉप्स डालने के बाद आपको थर्टी टू फोर्टी सेकेंड्स तक अच्छे से कान की मसाज करनी है, लाइक कान को फोल्ड करके उसे मसाज करना है एंड then cotton से आप इसे क्लीन कर लो। अगर आपके Cat के ईयर में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है ना तो वो एक टाइम में प्रॉपर पूरा क्लीन नहीं होगा, उसके लिए आपको टू टू थ्री डेज़ अगर आप डेली क्लीन करोगे ना तो वो आराम से क्लीन हो जाएगा। और फिर वीक टू वीक आपने उसका ध्यान रखना है, बहुत ज़्यादा गंदगी होने नहीं देना है, तो वो हमेशा क्लीन ही रहेगा। और बार बार ड्रॉप्स डालकर आप क्लीन करने की कोशिश ना करें, एक दिन में एटलीस्ट एक ही बार आपने क्लीन करना है और उसके बाद में आपने उसे थोड़ी वक्त के लिए छोड़ देना है। जब आप क्लीन कर लोगे ना तो एक कान क्लीन करने के बाद दूसरा कान आपने क्लीन कर लेना है और कुछ वक्त छोड़ने के बाद फिर आपने इपोटिक के सिर्फ दो ड्रॉप उनके कानों में डालने हैं और फिर इनफ कर लेना है, उसे छोड़ देना है डालकर। लास्ट में इपोटिक के सिर्फ दो ड्रॉप डालने हैं और छोड़ देना है, तो इससे उनको बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। और आपकी Cat को अगर फीवर भी है इसकी वजह से और जो भी प्रॉब्लम्स हो रही है तो वो आहिस्ता आहिस्ता एकदम प्रॉपर हो जाएगी, सही हो जाएगी इंशाल्लाह। तो एक बार ये ज़रूर ट्राई करें। और बहुत सारे मुझे कमेंट्स आते हैं कोकोनट ऑयल से आ, क्या हम क्लीन कर सकते हैं या फिर आ, बहुत सारे ऑयल्स के वो लोग नाम लिखते हैं उनसे क्या हम क्लीन कर सकते हैं। तो इस पर मैं डिटेल में आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी कि क्या वो उस ऑयल से क्लीन करना सही रहता है। और ये जो ड्रॉप्स मैंने आप लोगों को बताया ना कि ये ड्रॉप्स क्यों यूज़ करने चाहिए और कोकोनट ऑयल या ऑलिव ऑयल मैं मना क्यों कर रही हूँ। मना नहीं करते हैं, आप यूज़ कर सकते हो, उससे कोई उसका साइड इफ़ेक्ट नहीं है। लेकिन ये ड्रॉप्स यूज़ करने के क्या फ़ायदे हैं वो मैं इंशाल्लाह ज़रूर किसी दिन आप लोगों के साथ डिटेल में शेयर करूँगी। सो आई होप कि आज की ये छोटी सी वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल है। मेक श्योर मेक श्योर वीडियो को लाइक कर दें, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ आप लोग शेयर कर सकते हैं। कोई भी कमेंट है तो आप मुझे कमेंट, क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और मेरा व्हाट्सएप नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझे वहाँ पर भी कांटेक्ट कर सकते हैं। सिर्फ आपने मैसेज करना है, व्हाट्सएप पर आपने मैसेज छोड़ना है और मेरे रिप्लाई का वेट करना है, कॉल नहीं करना है आपने। सो आई होप आप लोगों के लिए ये वीडियो हेल्पफुल है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, बाय गाइस।